नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे घरों में बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जो कि रात में बिस्तर में पेशाब कर देते हैं। अब जब वो घर पे रहते हैं तब तो माँ-बाप को कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन जब कहीं उन्हें बाहर जाना होता है, किसी फंक्शन में जाना होता है या कहीं घूमने जाना होता है, तब इस तरह की समस्या के कारण उनके माँ-बाप को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। इस कंडीशन को दोस्तों bed wetting कहा जाता है और सामान्यतः ये जो समस्या है ये दो वर्ष से चार वर्ष की उम्र के बच्चों में नॉर्मली देखी ही जाती है, क्योंकि उन्हें उनको कंट्रोल जो उनका ब्लैडर पे होता है वो पूरी तरह से नहीं होता है, लेकिन उस कंट्रोल को टॉयलेट ट्रेनिंग के द्वारा बनाया जाता है। धीरे-धीरे बच्चों में इस तरह की हैबिट डाली जाती है कि वो रात में सोने के पहले एक बार यूरिन कर लें, एक बार पेशाब कर लें, ताकि वो रात में बिस्तर में पेशाब ना करें। कई बार ऐसा देखने में आता है कि दो वर्ष से चार वर्ष की उम्र के बाद, यानी कि चार वर्ष से लेके और चौदह पंद्रह वर्ष की उम्र तक भी बच्चे बिस्तर में पेशाब करते हैं, तब यह समस्या बड़ी गंभीर हो जाती है। अब होम्योपैथिक मेडिसिनल सिस्टम में इसके लिए symptoms के बेसिस पे आर्सेनिकम एल्बम, पल्सेटिला, क्रियोजोट, सीपिया इस तरह की दवाएं उपलब्ध हैं जो कि पेशेंट की मेंटल केस टेकिंग के बेसिस पे दी जाती हैं। मेंटल केस टेकिंग का मतलब होता है बच्चे से ये पूछा जाता है या बच्चे के माँ-बाप से पूछा जाता है कि किस तरह के सपने ये देखता है। कई बार बच्चे आग के सपने देख रहे होते हैं और उस दौरान वो पेशाब कर देते हैं। कई बार बच्चे सपने में पेशाब करने जाते हैं और उनको ऐसा लगता है कि वो कहीं खड़े होकर पेशाब कर रहे हैं और फिर उनको वो, अ, रात में बिस्तर गीला कर देते हैं। तो इस तरह के symptoms के लिए होम्योपैथी में पूरी केस टेकिंग की जाती है और फिर उसके बेसिस पे दवा दे दी जाती है। लेकिन साथ में एक कॉम्बिनेशन जरूर दिया जाता है जो कि लगभग हर होम्योपैथिक डॉक्टर जिसका यूज करता है और हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव ये, अ, रिजल्ट, अ, देता है। हंड्रेड परसेंट इसके इफेक्ट बच्चों में देखने में मिलते हैं। इस कॉम्बिनेशन में दोस्तों हमें तीन मेडिसिन लेके आना होता है। पहली होम्योपैथिक मेडिसिन होती है कैलकेरिया फॉस, दूसरी मेडिसिन होती है नेट्रम फॉस और तीसरी मेडिसिन होती है काली फॉस। ये जो तीनों मेडिसिन हैं ये टिश्यू सॉल्ट होते हैं और होम्योपैथी के बहुत अच्छे सॉल्ट माने जाते हैं। इस कॉम्बिनेशन में हमें कैलकेरिया फॉस सिक्स एक्स पोटेंसी में लेके आना है, नेट्रम फॉस भी सिक्स एक्स पोटेंसी में लेके आना है और काली फॉस भी सिक्स एक्स पोटेंसी में लेके आना है।
अब यदि हम इसके डोज की बात करते हैं कि हमें इसका उपयोग किस तरह से करना है, तो कैल्केरिया फॉस की सिक्स एक्स पोटेंसी की दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट दोपहर में और दो टैबलेट शाम को बच्चे को डायरेक्ट खाने दे दें, चूस लेगा वो। इसी तरह नेट्रम फॉस की भी दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट दोपहर में और दो टैबलेट शाम को natrum phos six X potency की बच्चे को दे दें, वो सीधे जीभ पे रख लेगा और उसको चूस लेगा। इसका जो स्वाद होता है वो बिल्कुल नॉर्मल होता है, कड़वा नहीं होता है, बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ठीक यही प्रोसीजर काली फॉस में भी करना है, यानी कि काली फॉस की सिक्स एक्स पोटेंसी की दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट दोपहर में और दो टैबलेट शाम को देना है। इस तरह से ये जो टोटल तीनों टैबलेट्स हैं इनको पांच पांच मिनट के अंतर से दे दें। जैसे पहले कैल्केरिया फॉस दे दी, उसके पांच मिनट बाद काली फॉस दे दी और उसके पांच मिनट बाद नेट्रम फॉस दे दी। तो ये जो कॉम्बिनेशन है ये बच्चे के दिमाग पे और उसके शरीर पे इफेक्ट डालता है, उसकी यूरिन की जो होल्डिंग कैपेसिटी होती है उसको इंक्रीज करता है, मानसिक रूप से उसको शांत बनाता है और ब्लैडर पे कंट्रोल करने की जो उसकी क्षमता है उसको बढ़ाता है। धीरे-धीरे इस कॉम्बिनेशन का उपयोग जब किया जाता है, इसको लगभग दो महीने तक यूज करना है। रिजल्ट आपको पहले भी मिल सकते हैं, जैसे ही आपको रिजल्ट मिलने लगे मेडिसिन का यूज करना बंद कर दें। इस बात का ध्यान रखें कि यदि बच्चे की उम्र चार वर्ष से कम है तो फिर उसको एक-एक गोली देना है। चार वर्ष से ऊपर के जो भी बच्चे हैं उनमें दो गोलियां दी जा सकती हैं, लेकिन चार वर्ष से कम उम्र में एक-एक गोली दिन में तीन बार देना है, यानी कि एक गोली कैल्केरिया फॉस की, एक गोली नेट्रम फॉस की और एक गोली काली फॉस की। तो इस तरह से आपको इसका इस्तेमाल करना है। ये जो भी होम्योपैथिक दवाएं मैंने आपको बताई हैं इस वीडियो में, ये आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाएंगी। आप इन दवाओं का उपयोग एक कॉम्बिनेशन के रूप में कर सकते हैं, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। यदि आपको ऐसा लगता है कि बच्चे को कोई और भी समस्या है जिसके कारण वो रात में बिस्तर में पेशाब कर लेता है, जैसे कभी डर गया या कोई सपना ऐसा देख रहा है, तो फिर किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन आप इस कॉम्बिनेशन के साथ लेके उपयोग कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, होम्योपैथिक दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं। जिन दवाओं को दिन में केवल एक बार खाना है उन्हें सुबह खाली पेट खा लेना चाहिए। मुंह में अच्छे से कुल्ला करके, गार्गल्स करके मुंह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होम्योपैथिक दवाई खा लेना चाहिए। जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है, उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से ढाई घंटे बाद ही खाएं। और उस स्थिति में भी हमारे मुंह में किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं होना चाहिए, ना ही हमारे मुंह में किसी भी चीज़ की गंध होना चाहिए, जिससे कि ये होम्योपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती हैं। तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम होम्योपैथिक दवा खाएं, हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मुंह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की स्मेल ना हो। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलायची खा सकते हैं या नहीं। बिल्कुल आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। होम्योपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीज़ों को बड़ी आसानी से खा सकते हैं। बस याद ये रखना है कि जब भी आप होम्योपैथिक दवा खाएं, इनमें से किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद आपके मुंह में ना हो। यानी कि जब भी आप इन्हें खाएं तो इनके खाने से या तो आधे घंटे पहले होम्योपैथिक दवा खा लें या फिर इन्हें खाने के दो ढाई घंटे बाद जब कि आपने मुंह में अच्छे से कुल्ला कर लिया हो, अच्छे से गार्गल्स कर लिए हो, तब इन होम्योपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होम्योपैथी के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक, हींग सब खाना छोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी उनको मुंह में सफाई ना होने के कारण होम्योपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। ये होम्योपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नज़दीक किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। ये दवाएं हर होम्योपैथिक फार्मेसी पे उपलब्ध होती हैं, हर ऑनलाइन फार्मेसी पर उपलब्ध होती हैं, इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं। NIRAMAY HOMEOPATHY क्लिनिक से ना ही किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है, इसलिए अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन फार्मेसी से ही इन दवाओं को प्राप्त करें।